हेलो गाइस, नमस्ते, प्रणाम, राम राम। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे और अपना अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। सो सबसे पहले आप सभी को मेरी तरफ से हैप्पी होली। होली की बहुत सारी शुभकामनाएं आप सबको मेरी तरफ से, मेरी पूरी फैमिली की तरफ से। आप लोग होली कैसे मना रहे हैं? बहुत ही बढ़िया। आज मैं रेसिपी आपको देने वाली हूँ, होली की ट्रेडिशनल रेसिपी, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती है होली में। हर घर में बनती है, कोई ऐसा घर नहीं है जहाँ पे होली में गुजिया ना बने। सो आज हम गुजिया की रेसिपी देने वाले हैं। हम थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाने वाले हैं, तो मैंने सोचा आज आपको रेसिपी भी दे देते हैं हम। सो हमने क्या किया है, सबसे पहले मैंने 200 ग्राम किशमिश लिया है, ये छोटा वाला किशमिश है एकदम से, और 250 ग्राम मैंने लिया है छुहारे, और 250 ग्राम ही मैंने लिया है बादाम, 250 ग्राम काजू, और एक बड़ा सा मैंने नारियल का गोला लिया है। ये सूखा नारियल है, मार्केट में आपको बहुत ही ईजिली तरीके से ये मिल जाएगा। और मैंने इसको लिया है 2 किलो मैदे के अकॉर्डिंग मैंने लिया है 2 किलो मैदा, और उसके साथ आधा किलो सूजी, 1 किलो खोया। इसी के हिसाब से मैंने ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं ये लिए हैं। आप ड्राई फ्रूट्स कम ज़्यादा कर सकते हैं, मतलब थोड़ा कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं, इतना बहुत ही इनफ होता है। हम इसको क्या करके करेंगे, इसको हम कट कर लेंगे कुछ इस तरह से। हमने सारी चीज़ों को, सारे ड्राई फ्रूट्स को कट कर लिया है। अगर आपके पास इसमें से कुछ ड्राई फ्रूट्स नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और अगर आपके पास चिरौंजी है ना, तो इसके साथ 100 ग्राम चिरौंजी ज़रूर डालिएगा, बहुत ही बढ़िया टेस्ट देती है। आ, मेरे यहाँ मंगाया मैंने था, पर मार्केट में उस टाइम नहीं मिला तो मैंने उसको स्किप कर दिया है। नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा। हम क्या करेंगे, लेंगे कढ़ाई, उसमें हमने जो आधा किलो अपना रवा लिया है उसको हम क्या करेंगे, अपनी कढ़ाई में डाल देंगे। इसमें और कुछ नहीं डालेंगे, मतलब घी तेल कुछ नहीं डालना है। इसको क्या करना है, अच्छी तरीके से मीडियम टू लो फ्लेम पे हमको 10 से 15 मिनट लगेगा। इसको अच्छी तरीके से भूनना है ताकि जो सूजी का कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाए और एकदम लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हमको भूनना है। कुछ कुछ इस स्टेज तक देखिए इसको हमको भूनना है। जब इस स्टेज तक हो जाएगा तो इसको हमको एक थाली में निकाल लेना है और इसको ठंडा कर लेना है अच्छे तरीके से। ठंडा होना बहुत ज़रूरी है, ठंडा होने के बाद ही हम इसको यूज़ करेंगे। सो चलिए इसको निकाल लेते हैं एक थाली में। इसके बाद हम आगे का प्रोसेस करते हैं। हमने लिया है 1 किलो खोया, ये हमने घर पे खोया बनाया था। अगर आपको घर पे नहीं बना सकते तो आप मार्केट से ला लीजिएगा। तो अगर खोया आपके पास 1 किलो नहीं तो आप इसको भी थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर ये अगर खोया 1 किलो होगा तो बहुत ही बढ़िया गुजिया बनेगी आपकी। आ, ये हलवाई भी फेल हो जाएंगे आपके आगे अगर ऐसे आप इस रेशियो में, इस क्वांटिटी में डाल करके चीज़ें बनाएंगे तो। और इसको हमने क्या किया, खोया लेकर के इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिया था इसको वन बाई वन करके सारे ड्राई फ्रूट्स को इसमें हमको ऐड कर देना है, डाल देना है। इस खोए को हमको गर्म नहीं करना है, ऐसे ठंडे खोए में ही हमको इन सबको ऐड करना है। अगर आप खोए को गर्म करेंगे तो वो पानी छोड़ देगा, घी छोड़ देगा, इसलिए हमको इसको हटाना नहीं है। और जितना मैंने सूजी लिया था सेम क्वांटिटी में मैंने शुगर लिया है, चीनी। और आप मिठास देख लीजिएगा, अगर आपको कम चाहिए होगी तो आप थोड़ा कम चीनी डाल दीजिएगा। वैसे इतना डालेंगे तो इनफ होगा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ना मीठा होगा ना बहुत कम मीठा होगा, बहुत ही बैलेंस बहुत बढ़िया बनता है इसका। तो इतना आप चीनी डाल दीजिए। इसके बाद अब इसको हम कर लेते हैं अच्छी तरीके से हाथों से मसल मसल के मिक्स करना है इसको। हमारे जो खोया है इसको मसाले और सूजी में बहुत ही अच्छी तरीके से हमको इसको मिक्स करना है। मिक्स करके इसको हमको देखिए कुछ इस तरह से ये मिक्स हो जाएगा अच्छे से। आ, मिक्स करके इसको हम ऐसे कुछ तरह से कुछ इस तरह से हल्का हल्का दबा देंगे। देखिए कुछ इस क्वांटिटी में आपका होना चाहिए। देखिए जब बांधेंगे तो हल्का हल्का बंध जाएगा। और इसको हम साइड में रख लेते हैं। Then जो हमने दो किलो मैदा लिया है इसको हम थाली में निकाल लेते हैं। कोई बड़ी सी परात होगी तो ज़्यादा बेहतर होगा, उसमें आपको जो आटा है वो लगाते बनेगा। इसको हम निकाल करके इसमें डेढ़ कप हमने देसी घी लिया है। इसमें घी को मैंने गर्म कर लिया है। अगर आपके पास घी नहीं है तो आप इसमें डालडा भी ऐड कर सकते हैं। ये होता है कि अगर आप इसको डालेंगे तो खस्ता बनेगा, बहुत ही बढ़िया आपकी गुजिया एकदम खस्ता हलवाई जैसे बनेगी। तो उसके बाद मैंने इसमें क्या किया है, घी डाल करके इसमें मैंने दो से तीन चुटकी नमक डाला है। बहुत ही ज़रूरी है नमक, इसमें नमक डालेंगे ना तो बिल्कुल आपको पता नहीं चलेगा नमक का टेस्ट। बस ये बैलेंस करने के लिए नमक डाला है मैंने। एक अजीब सा जो टेस्ट होता है बाहर का मैदे का वो चेंज हो जाएगा अगर आप दो चुटकी नमक डालेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, हाथों से कुछ इस तरह से रब करते हुए मसलते हुए हमको इस आटे को तब तक मसलना है जब तक कि सारी जो गुठलियाँ हैं तेल से बनी हुई हैं वो ख़त्म हो जानी चाहिए। और इस तरह से कुछ आपका आटा जो है, जो मैदा है, ये बंध जाना चाहिए। देखिए जब ऐसे प्रेस करेंगे, दबाएंगे मुट्ठी में तो ये हल्का हल्का बंधने लग जाएगा। बस उसके बाद एकदम नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे पानी, जो नॉर्मल पानी होता है उसको डाल करके हमको एक टाइट डो लगाना है, जैसे कि पूरी का डो लगाते हैं आप, जैसे समोसे का डो लगाते हैं, पूरी से भी थोड़ा सा टाइट टाइट डो लगाना है इसका हमको। बहुत ही थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मसल मसल के सॉफ्ट होने तक, मतलब एकदम अच्छे से मसल मसल के इसको हमको गूँथना है मैदे को। जब तक कि आप गूँथ लेंगे तो आप फिंगर से इसको, अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि, कि कैसे आप समझ सकते हैं कि आपका जो मैदा है बहुत अच्छे से गूँथ गया है। तो इसको हम सबसे पहले गूँथ लेते हैं अच्छे से, फिर आपको दिखाते हैं कि किस तरह से आपको पता चलेगा। देखिए जब इसको हाथों से ऐसे करेंगे, देखिए कुछ खस्ता टाइप का ये आपका जो आटा है ऐसे अलग होना चाहिए। बस इसको मसल मसल के थोड़ी देर और गूँथ लेते हैं, दो मिनट। बस इसको हम साइड में रख लेते हैं। जब आप फिंगर से ऐसे प्रेस करेंगे ना कुछ इस तरह से, तो आपका आटा ऊपर आ जाना चाहिए। बस यही इसका पहचान है कि आपका आटा बहुत ही अच्छे तरीके से गुथ गया है। इसको साइड में रख लेते हैं। चलिए हम बनाना शुरू करते हैं गुजिया अपनी। हम क्या करेंगे, आटे की एक बड़ी सी लोई लेंगे, उसको हम बेल लेंगे। हल्का सा मोटा बेलना है, बहुत पतला नहीं बेलना है। पहले हल्का सा इसको हम मोटा बेलेंगे।
और बेल करके इसको हम आ, कट करेंगे। इसमें आपको सांचे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी गाइस, बिना सांचे की हम गुजिया बनाने वाले हैं, सांचे की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है और डिज़ाइन बिल्कुल सांचे जैसा बनेगा आपकी गुजिया का। सो हम आपको दिखाते हैं कि हम किस तरह से बिना सांचे की बनाने वाले हैं। सो कुछ इस तरह से हमने रोटी जैसा बेल लिया है और कोई ग्लास या कटोरी लेकर के हम इसको कुछ इस तरह से कट कर लेंगे इसको, और कट करके बाकी जो पोर्च है उसको निकाल देंगे। और इसको जो हमारे कटे हुए पार्ट हैं इनको हम बेलन से बेल करके हल्का सा इनको बड़ा करना है। अभी ये मोटे हैं, देखिए ये थोड़ा सा मोटा है, ये इस तरह से ही हमको इसको काटना है। और इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो इक्वल आपका जो गुजिया है सब इक्वल बनेगी, मोटी पतली नहीं बनेगी, बहुत ही बढ़िया आपकी गुजिया बनेगी। हम इसको क्या करते हैं, इसको बेल लेते हैं और इसमें आटा नहीं लगाइएगा सूखा, अदरवाइज़ वो तेल में जाके निकलेगा, तो इसमें आटा नहीं लगता है। बस इसको हम कुछ इस तरह से सारी पूरियों को बेल लेते हैं, अपने जो हमारी लोई है इन सबको बेल करके हम पहले रख लेते हैं। इसके बाद आपको दिखाते हैं कि हम किस तरह इसको बना रहे हैं। पतला पतला आपको बेलना है। उसके बाद चारों तरफ आपको अपनी फिंगर की मदद से पानी लगाना है, सिर्फ किनारे किनारे पे पानी लगाना है आपको। और हाथों में रख करके इसको, इसके ऊपर हम एक से डेढ़ चम्मच जितना इसमें आ, हमारी फिलिंग आएगी उसको फिल करना है। आ, जितना ही ज़्यादा फिलिंग होगी उतना ही बढ़िया आपकी गुजिया खाने में मज़ेदार लगेगी, टेस्टी लगेगी, एकदम मुंह में जाएगा खोया तो एकदम मुंह में खोया खोया हो जाएगा, बहुत ही गजब की लगेगी ऐसे बनाएंगे तो। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको पलट के कुछ इस तरह से इसको सील कर देंगे, पैक कर देंगे, मतलब देखिए पेस्ट कर देंगे हाथों की मदद से, कुछ इस तरह से हल्का हल्का प्रेस करते हुए पेस्ट करेंगे। उसके बाद देख लेंगे, इसके लिए हमको चाहिए एक फोक, जो जिससे हम पास्ता वगैरह खाते हैं, इसको लेंगे और इसी से हम डिज़ाइन देंगे। इसके लिए आपको मशीन की ज़रूरत नहीं है, सांचे की ज़रूरत नहीं है। देखिए कुछ इस तरह से हम इसमें डिज़ाइन देने वाले हैं, बिल्कुल सांचे जैसी डिज़ाइन होगी और बिल्कुल ये फूट फूटेगी नहीं, फटेगी नहीं, टूटेगी नहीं कहीं से भी। और बहुत ही बढ़िया आपकी बिना सांचे की गुजिया घर पे रेडी हो जाएगी। आप दोनों तरफ से सांचे की डिज़ाइन दे सकते हैं, इसी फॉक से, इसी चम्मच से आप दे सकते हैं डिज़ाइन। देखिए कितनी बढ़िया डिज़ाइन बनी है। मैं दूसरा भी आपको बनाकर दिखाती हूँ। देखिए दोनों तरफ से मैंने बहुत अच्छी तरीके से इसमें डिज़ाइन बना दिया है। बहुत ही अच्छी से गुजिया हमारी बना करके हमने रखी है। चलिए हम सारी गुजिया बना लेते हैं पहले, फिर आपको दिखाते हैं फ्राई करते हुए। दोनों साइड मैंने डिज़ाइन बनाई है बहुत ही अच्छी तरीके से, देखिए आप देख पा रहे होंगे। हम क्या करते हैं, सब बना लेते हैं, उसके बाद हम आगे हम फ्राई करते हुए आपको दिखाते हैं। पहले हम सब गुजिया बना लेते हैं अपनी। चलिए बनाने के बाद आपसे मिलते हैं थोड़ी देर में, दो एक दो मिनट में, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसको हम रखते हैं साइड में पहले और उसके बाद बन गई है हमारी सारी गुजिया। तो हमने लिया है कढ़ाई और सेम कढ़ाई मैंने लिया है, उसको हल्का सा कपड़े से पोंछ दिया है जो भी इसमें सूजी लगी थी। और इसमें हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल।
थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में डालेंगे ताकि हमारी जो गुजिया है वो बल्क में है, मतलब थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में है, तो फटाफट से ताकि फ्राई हो जाए गुजिया हमारी। तो हमने डाला है करीब डेढ़ लीटर के करीब इसमें रिफाइंड ऑयल। उसके बाद मैंने गुजिया देखो किसी कुछ इस तरह से मैंने सारी गुजिया को बना लिया है। और तेल जैसे गर्म होगा इसमें छोटा सा एक गोल सा हमने मैदा डाल दिया और जब ये ऊपर आ जाएगा तो आप समझ लीजिएगा आपका तेल बिल्कुल परफेक्टली मतलब पक चुका है, मतलब गर्म हो चुका है। जैसे ही ये ऊपर आएगा वैसे हम गुजिया डालना शुरू करेंगे। उसके पहले नहीं डालेंगे, नहीं तो गुजिया जो है वो तले में चिपक जाएगी। ये जैसे ऊपर आए इसको निकाल कर हटा देंगे और हम अपनी गुजिया जो है वन बाई वन करके कढ़ाई में डाल देंगे। और हमारे यहाँ पूरी गुजिया कुछ भी बनती है, तेल गर्म होता है तो उसमें ऐसा गोल सा बना करके आटा डालते हैं। आपके यहाँ डालते हैं कि नहीं मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। ये अग्निदेव के लिए होता है ऐसा बोलते हैं, इसलिए इसको ज़रूर डालना चाहिए। सो हम क्या करेंगे, सारी गुजिया अपनी कढ़ाई में ऐड कर देते हैं और इनको अब हम मीडियम टू लो फ्लेम पे, अब हमको फ्लेम को कम कर देना है। मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको पाँच से सात मिनट लगता है एक बैच को पकाने में, ज़्यादा भी लग सकता है। मतलब जिस तरह से आपने गुजिया बनाई है मोटी पतली, मेरा तो करीब सात से आठ मिनट लगा था एक बैच बनाने में, कोई सात मिनट कोई आठ मिनट ऐसा लगा था। सो हमने क्या किया है, इसको उलट पलट के अच्छे से लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हमको पकाना है और कंटिन्यूसली इसको आप पलटते रहिएगा, वरना ये कभी-कभी कोई कोई गुजिया बहुत ज़िद्दी होती है, उसको पलटेंगे तो फिर से सीधी हो जाती हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे, मतलब पलटते रहेंगे। उसके बाद कुछ इस स्टेज तक हमको इसको पकाना है। Then कोई स्टेनर ले लेंगे, आप ऐसे भी निकाल के इसको पेपर के ऊपर रख सकते हैं, पर स्टेनर लेने से क्या होगा, जो एक्स्ट्रा तेल होगा वो भी नीचे गिर जाएगा, तो बहुत ज़्यादा जो तेल है वो अब्जॉर्ब नहीं होगा हमारी गुजिया में। सो हम कुछ इस तरह से एक स्टेनर में निकाल लेंगे। उसके बाद इसको हम कोई पेपर लगा करके बड़े से परात में या थाली में किसी भी चीज़ में इसको रख लेंगे। और दूसरा बैच भी हम कुछ इस, इसी तरह से फ्राई करेंगे, जिस तरह से मैंने पहला वाला बैच फ्राई किया है, सेम प्रोसेस से हम दूसरा बैच तीसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। सारे गुजिया को हम इसी तरह से फ्राई करेंगे अच्छी तरीके से। थोड़ा टाइम लगता है, पेशेंस के साथ करिएगा ताकि आपकी गुजिया एकदम खस्ता करारेदार बढ़िया बने, एकदम हलवाई जैसी। और इस तरह से अगर आप करेंगे तो आपकी गुजिया बहुत ही बढ़िया बनेगी, एक भी गुजिया आपकी गड़बड़ नहीं रहेगी। और इस तरह से अगर आपने गुजिया एक बार बना के खा लिया तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे और हर बार आप इसी तरह से गुजिया बना के खाएंगे। ये मावा गुजिया, इसको मावा गुजिया भी बोल सकते हैं क्योंकि हमने इसमें बहुत सारा खोया डाला है, तो ये मावा गुजिया भी बोल सकते हैं। बहुत सारा खोया पड़ा है, बहुत ही टेस्टी गुजिया बनी थी, मेरे घर में सबको पसंद आई। आप लोग इस होली ये गुजिया ज़रूर बनाइएगा और पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा और बेल, बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी मेरी सारी वीडियो जो, जो आए तो आपको सबसे पहले मिले। चलिए मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ आप सभी से। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, happy Holi.